तो नमस्कार दोस्तो आज की इस बीडियो में हम बात करेंगे न्यू महेंद्रा बुलेरो पिकप CBC 1.70 वाले वेरियंट को अगर आप खरीते हैं 2020 में तो इस बीडियो मैं आपको बताऊंगा कि इस गाड़ी की न्यू प्राइस क्या है और अगर आप इस गाड़ी का फाइनेंस करवाते हैं तो उसमें मैं आपको तीन फाइनेंस प्लान भी वताऊंगा साथ साल की, छे साल की और पांच साल की इसके लाब आपको कम से कम कितने डाउन पेमेंटिस में करना होगा और आपकी मंतली किस्त कितने रुपए की बनेगी सब इस वीडियो में जानते हैं तो दोस्तों ये महंद्रा बुलेरो पिक अप जो है उसका मैंने बेस वेरियंट लिया है तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें इस गाड़ी की न्यू प्राइस की तो अगर आप इस गाड़ी को लेते हैं यंपी के इंदौर सिटी से तो इस गाड़ी की एक्सो रूम प्राइस होगी 8,42,526 रुपए जिसमें आपका RTO 4 जुड़ेगा 84,220 रुपए वहीं अगर आप इस गाड़ी का इंसोरेंस करवाते हैं तो इसका लगेगा 69,704 रुपए यानि कि सभी टेक्स और चार्जेस जोडने के बाद इस गाड़ी की टोटल आन रोट प्राइस निकल कराती है 9,86,482 रुपए अब अगर आप इस गाड़ी का फाइनेंस करवाते हैं आपका टोटल लोन अमाउंट 8,86,000 रुपए का बनेगा और इसमें आपकी मंतली किस्त 14,714 रुपए की बनेगी तो दोस्तो मतलब कि एगर आप 1,00,000 रुपए तक का डाउन पेमेंट करेंगे तो उसमें आपका बचता है 8,86,000 रुपए और अगर आप इस गाड़ी का फाइनेंस 7 सालों के लिए करवाएंगे तो आपको जमा करना पड़ेगा 12,36,000 रुपए अब अगर बात करें दोस्तो इस गाड़ी के 6 साल वाले फाइनेंस प्लाम के बारे में तो उसमें भी अगर आप कम से कम डाउन पेमेंट 1,00,000 रुपए तक का करेंगे तो इसमें आपका इंटरेस्ट रेट 10% लगाने पर आपका टोटल लोन अमाउंट 8,86,000 रुपए का बनेगा और इसमें आपकी मन्तली किस्त बनेगी 16,420 रुपए की और इसमें आपको टोटल लोन अमाउंट जमा करना होगा 11,82,000 रुपए 6 सालों के लिए अब अगर बात करें इस गाड़ी के 5 साल वाले फाइनेंस प्लान के बारे में तो इसमें भी अगर आप कम से कम वही डाउन पेमेंट 1,00,000 रुपए तक का करेंगे तो इसमें आपका इंटरेस्ट रेट 10% लगाने पर आपका टोटल लोन अमाउंट 8,86,000 रुपए का बनेगा और इसमें आपकी मंतली किस्त बनेगी 18,832 रुपए की और इसमें आपको टोटल जमा करना होगा 11,30,000 रुपए तो दोस्तो यही थे महेंदरा बोलेरो पीकप CBC 1.70 वाले वेरियंट को अगर आप खरीदेंगे तो ये गाड़ी 2021 किस में कितने की पड़ेगी और इसमें आपको कम से कम कितना डाउन पेमेंट करना पड़ेगा और आपकी मंतली किस्त कितने रुपए की बनेगी तो दोस्तो उमीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छे समझ में आ गई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजेगा दोस्तो और इसी तरह की वीडियो पाना है तो मारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद